हेलो दोस्तों, क्या हाल और चाल हैं आपके? I hope सब कुछ बढ़िया होगा। एंड uh, आज की इस वीडियो में संडे है तो आपको पता होगा क्या वीडियो आने वाली है। आप सभी के भेजे हुए ऑडियोज को रिव्यू करने वाला हूं। तो uh, हम 14 नवंबर तक रिव्यू कर चुके थे लास्ट वीडियो में। आज की वीडियो में हम 15 नवंबर ऑनवर्ड्स करेंगे एंड कोशिश करेंगे कि नवंबर का महीना सफा चट कर दें, सारे के सारे रिव्यूज कर दें। तो
चलिए शुरू करते हैं।
Father set off to town, and the children waved goodbye to him from the gate. And then they tore off indoors to get the bag in which their food had been put. They said goodbye to their mother and slammed the cottage door. Ah, adventures were in the air that morning!
Ma'am, आपने जो voice over करा है वो थोड़ा सा हाफ हार्टेडली लग रहा है, यानी कि उतनी एनर्जी नहीं है उसमें, इमोशंस एंड एक्सप्रेशंस प्रॉपर नहीं है। अगर आप कोई वर्ड ड्रैग भी कर रहे हैं जैसे स्लैम the door, तो ना वो बस ये है कि आपने कहने को ड्रैग कर दिया एंड स्लैम the door, उसमें वो फीलिंग नहीं है। एंड स्लैम the door मतलब कहीं कुछ लगना चाहिए कि भाई डोर स्लैम भी हुआ है, है ना? तो वो एक प्लेन सा जा रहा है, अभी फ्लैट जा रहा है, उतने मन से या उतने उठा हुआ नहीं है। तो और इसमें वो डालिए मसाला मसूला इमोशंस का, मॉड्यूलेशन का, तब जाके सामने वाला भी इंटरेस्ट दिखाएगा, वरना उसे तो कुछ टाइम बाद लगेगा भाई सब कुछ सिमिलर सा है। Okay, work on that.
बहुत समय पहले की बात है, एक घना जंगल हुआ करता था। एक बार न जाने कैसे पूरे जंगल में भयंकर आग लग गई और यह देखकर सभी जानवर भयभीत हो गए कि अब क्या होगा। थोड़ी ही देर में जंगल में भगदड़ मच गई।
देखिए, आपने कुछ क्वेश्चन पूछा है कि इसमें बेस, क्लैरिटी, पिच है। पिच ठीक है, क्लैरिटी ठीक है, बेस आपकी आवाज़ में उतना नहीं है, which is fine. मेरी भी आवाज़ में कोई बहुत ज़्यादा बेस नहीं है और ये कोई रिक्वायरमेंट नहीं है एक voice over artist बनने के लिए कि बेस होना चाहिए। जहां तक voice over की बात है, आपकी आवाज़ अच्छी है दोस्त, आप स्टोरी टेलिंग में भी अच्छा कर सकते हैं, पर अभी आप बहुत लो कॉन्फिडेंट, मतलब जैसे कहते हैं ना कि नर्वस फील कर रहे हैं रिकॉर्ड करते हुए, और पॉजेस बहुत ज़्यादा है, फ्लो नहीं है आपके सेंटेंस में। आप एब्रप्टली पॉजेस ले रहे हैं, सही जगह पे पॉजेस नहीं ले रहे। उससे क्या है कि फ्लो टूटता है और सामने वाले का भी कनेक्ट नहीं बन पाता। जब ऐसे हम कहानी सुनाते हैं तो हम कोशिश करते हैं कि सामने वाले के माइंड में एक विजुअलाइजेशन बने, उसके दिमाग में इमेजेस बने, वीडियो बने, बट वो जिस तरह से आप टेक कर रहे हैं वो ब्रेक हो रहा है। ठीक है, और कॉन्फिडेंट होके बोलिए, वो फ्लो बनेगा। नर्वस मत होइए यार, voice over क्रिएटिव फील्ड है, अपनी क्रिएटिवनेस को जाने दीजिए, बाहर निकालिए, क्या हो जाएगा। वैसे भी तो इसमें खामियां आ रही हैं, है ना, और थोड़ा क्रिएटिव बनेंगे, ओपन होंगे, बेटर ही होगा। ठीक है, बी ओपन, बी कॉन्फिडेंट। सुनते हैं नेक्स्ट ऑडियो।
कैसे बदलोगे मुझे, मैं सवेरा हूँ, हर रात के बाद आऊँगा। कैसे ठुकराओगे मुझे, मैं हकीकत हूँ, हर ख्वाब के बाद आऊँगा।
कैसे समझाओगे मुझे, मैं जवाब हूँ, हर सवाल के बाद आऊँगा।
मैम आपने कोशिश अच्छी करी है, पर हर दो लाइनें सिमिलर सी साउंड कर रही हैं। अगर आप स्क्रिप्ट भेजते तो मैं ज़रूर आपको पढ़ के बता पाता कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, but it's like same tone throughout. ट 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 ट, मतलब वो एक बार बार जब सिमिलर सा साउंड करता है ना, आपको कुछ ना कुछ चेंज लाना पड़ेगा, सरप्राइज करना पड़ेगा सामने वाले को। कहीं पे आप रुक गए अचानक, कहीं पे आप थोड़े सॉफ्ट चले गए, क्या समझाओगे मुझे, इंस्टेड ऑफ क्या समझाओगे मुझे, तो वो कभी ऐसा चला गया ठीक है, पर अचानक से ऐसे हो गए तो ओहो ओहो वाह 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 वाह, बस वहां पे आपको काम करना है।
दोस्तों, आप मैगी खाते तो इस वीडियो को जरूर देखना, क्योंकि मैगी के बारे में ऐसी जानकारी यूट्यूब पर देखने नहीं मिली होगी। दोस्तों, आपको भी आधी रात को भूख लगने पर मैगी के अलावा।
दोस्त आपकी हिंदी प्रोनाउंसिएशंस ठीक नहीं है, आपको बहुत काम करना पड़ेगा। उसके बाद आप खुल के नहीं बोल रहे दोस्तों, आपको ऐसे ऐसे खुल के बोल रहे, मतलब जो आपको पूरा बंद है बोलते हुए, खुल के बोलिए। और हिंदी की प्रोनाउंसिएशंस पे आपको बहुत बहुत काम करना पड़ेगा, तब जाके voice over ठीक होगा। सुनते हैं नेक्स्ट ऑडियो।
अल्लाह वहाँ से दरवाज़े खोलता है जहाँ से इंसान को गुमान भी नहीं होता।
दोस्त आपने जो रिकॉर्डिंग करी है अभी, वो अगेन एक पहले एक रिकॉर्डिंग आई थी, नर्वस है काफ़ी रिकॉर्डिंग आपकी, बिल्कुल फ्लैट है। एक आपने लाइन पढ़ दी कि आपको एक लाइन दी गई, आपने उसको पढ़ दिया, पर आपको उसमें इतनी छोटी लाइन में भी आपको उतार चढ़ाव करने हैं, जिसे हम इन्फ्लेक्शंस कहते हैं। पिछली वीडियो देखिएगा, जब हम voice over टर्मिनोलॉजीज की बात करते हैं, उसमें मैंने इन्फ्लेक्शंस के बारे में बताया था, फ्लक्चुएशंस के बारे में बताया था, वो आपकी आवाज़ में नहीं है, अभी डल है, इसको उठाना पड़ेगा। ओके, सुनते हैं नेक्स्ट ऑडियो। एन सी रायन आपने एक भेजा है, वो ऑलरेडी एक ऑडियो के बीच में आपने डब करा हुआ है, तो वो मैं नहीं डाल सकता due to copyright issue, but आपकी आवाज़ देखिए अच्छी है, बट प्रोनाउंसिएशंस पे आपको काम करना है। uh, मजाकिया, महसूस, जहाँ पे आया स्मार्ट, तो वो स्मार्ट से पहले आ रहा है ई, स्मार्ट, तो पूरी लाइन में काफ़ी वर्ड्स हैं जहाँ पे आपकी प्रोनाउंसिएशन में खामियां हैं, तो आपको उच्चारण पे काम करना है। आपकी आवाज़ अच्छी है, आपके इमोशंस भी अच्छे हैं, इमोशंस भी आ रहे थे, पर जहाँ वो प्रोनाउंसिएशन ख़राब होगी ना, काम ख़राब हो जाएगा। उस पर काम करिए, मज़ा आएगा। You can do it. Okay Tushar Jain, आपने स्क्रिप्ट तो भेज दी है, बट ऑडियो अटैच करना भूल गए हैं, आपकी ऑडियो इसमें अटैच्ड नहीं है। और राजीव यादव जी आपने भी भेजा था, इसमें एक स्क्रिप्ट है, ऑडियो नहीं है। सुनते हैं नेक्स्ट वन।
मानता हूँ उनके कनेक्शंस होंगे, पर उन कनेक्शन से घबराकर अपने नैतिक मूल्यों की आहुति नहीं देनी है। नियम बनाने वाले और नियम का पालन करने वाले दोनों एक बराबर होते हैं।
आपकी आवाज़ अच्छी है दोस्त, थोड़े मॉड्यूलेशंस भी आप कर रहे हैं, गुड, बट प्रोनाउंसिएशन जहाँ पे र आ रहा है ना, वहाँ पे आपको प्रॉब्लम हो रही है।
जहाँ पे हम बात करते हैं घबरा कर, तो वो घबरा कर मतलब वो कर, र आपका क्लियर नहीं है, र के स्पीच पे आपको काम करना है। और भी आगे जहाँ पे र आ रहा है बराबर, वहाँ पे भी बराबर आप बराबर नहीं बोल रहे। तो ये मैंने आपको बारीकी से बता दिया है, इस पे आप काम करिएगा, मज़ा आएगा। But you can do it, आवाज़ एंड इमोशंस अच्छे हैं। तो अगर अभी तक आप वीडियो देख रहे हैं, आप भी अपना ऑडियो भेजना चाहते हैं रिव्यू के लिए, आप भेज सकते हैं scriptsforhimanshu@gmail.com इस ईमेल आईडी पर भेज सकते हैं। याद रखिएगा कि वो एम पी थ्री फॉर्मेट में हो, एक मिनट से कम हो, बिना किसी म्यूजिक के हो। एंड आप जो स्क्रिप्ट रिकॉर्ड कर रहे हैं अगर वो साथ में भेज सकते हैं तो बहुत बढ़िया, मैं पढ़ के भी बता पाऊंगा कैसे आपको करना है। सुनते हैं नेक्स्ट ऑडियो। और तुषार जी, आपकी अगली मेल में मुझे ऑडियो मिल गया है, good.
Tell me how you use your spare time and how you spend your money, and I will tell you where and what you will be in 10 years from now. A goal is a dream.
दोस्त, आपने ये जान के रोबोटिक वॉइस में करा है या क्या है? क्योंकि बहुत ही रोबोटिक है। Tell me how you use your spare time, इसमें स्पेयर की प्रोनाउंसिएशन भी ठीक नहीं थी। And how you spend your money, मतलब एक एक वर्ड आप जर्क दे दे के बोल रहे हैं। आप सिंपल फ्लो में बोलिए। Tell me how you use your spare time and how you spend your money, and I will tell you where and what you will be in ten years from now. A goal is a dream with a deadline. कहाँ पॉज लेना है, मॉड्यूलेशन अभी तो आपके रिकॉर्डिंग में कुछ नहीं है, आपको बहुत कुछ डालना है। सारी पिछली वीडियोस देखिए, बहुत हेल्प मिलेगी आपको। सुनते हैं नेक्स्ट ऑडियो।
दोस्तों, क्या आप जानते हैं लड़कों की तुलना में लड़कियों को ज़्यादा और अधिक बुरे सपने आते हैं। दोस्तों, कहा जाता है कि लड़कियों को समझना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है।
आ, दोस्त, आपकी प्रोनाउंसिएशन ठीक नहीं है। ज ज, जहाँ पे ज यूज़ होना है वहाँ पे आप ज कर रहे हैं, एंड वाइस वर्सा, ज की जगह ज, श, स। तो ये जो बेसिक प्रॉब्लम है, काफ़ी लोगों को उच्चारण में प्रॉब्लम आती है, आप भी उसी से पीड़ित हैं, उसको आपको ठीक करना पड़ेगा। अगर आप हिंदी की आपको प्रोनाउंसिएशन साफ करनी है तो, तो जो वर्णमाला है उसको सुनिए, उसकी प्रोनाउंसिएशन की प्रैक्टिस करिए शीशे के सामने खड़े होके कि स आना है या श आना है। सुनते हैं नेक्स्ट ऑडियो।
लफ्ज़ है तेरा चेहरा, अल्फाज हैं तेरी आंखें, ये जो कलम है ना मेरी, हैं तेरे होठों जैसी। तू एक किस्सा बन जा, मेरी कहानी का किरदार बन जा। मशहूर तो पहले से है तू, अब एक मिसाल दौर बन जा।
आपकी आवाज़ अच्छी है जनाब, बट जो अभी मॉड्यूलेशन है या इमोशन है वो उतने अच्छे से नहीं आ रहा। फ्लक्चुएशंस नहीं है आपकी आवाज़ में, उतार चढ़ाव जिसे हम कहते हैं वो नहीं है। आपकी आवाज़ भारी है अभी। It's like आप फॉर एग्जांपल जस्ट इमेजिन आप ऐसे बैठे हैं कि ला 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 ला, वो ना एक और एक्टिवनेस से आपको बोलना पड़ेगा, तब आपको कॉन्शियसली आप उसमें और इनपुट दे पाएंगे। अभी थोड़ा सा हाफ हार्टेडली था ये।
ओके, आगे सुनते हैं।
एक ऐसी नौकरी जिसमें थप्पड़ मारने के हर एक घंटे में 600 रुपए मिलते हैं। पर इसमें अजीब बात यह कि कोई भी आदमी अपने आप को थप्पड़ मरवाने के लिए इतने पैसे कैसे दे सकता है। लेकिन ये काम क्या है Indian American businessman Manish Shetty ने। दरअसल इन भाई साहब।
आ, थोड़ा सा पंजाबी एक्सेंट है जी आपकी आवाज़ में, क्योंकि आप जिस तरह से कह रहे हैं बॉलीवुड के तीन स्टार जिन्होंने आज तक दारू और सिगरेट को हाथ नहीं लगाया। अब यहाँ पे क्या है कि आप बस फ्लैट बोले जा रहे हैं और उसके बाद एडिटिंग में ज़रा भी पॉज नहीं है, क्योंकि शायद ये अगर शॉर्ट्स वीडियो है या फिर फास्ट फास्ट बोलना है आपको तो आप बस फटाफट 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 इस तरह से आपने बोल दिया। दोस्त, इस तरह से काम नहीं चल पाएगा। एक तो वैसे ही यूट्यूब पे फैक्ट चैनल की भंडार है, लाखों फैक्ट चैनल आ गए हैं, तो उसमें आपको स्टैंड आउट करना है ना, तो आपको अपने voice over पे बहुत काम करना पड़ेगा। या तो आपको किसी voice over artist को हायर करना पड़ेगा, अगर खुद करना है तो काफ़ी मेहनत करनी है। आसान काम नहीं है कि आपने एक स्क्रिप्ट उठाई और पढ़ ली, बहुत मेहनत जाएगी उसमें। अगर कैसे बोलना है आपको बताऊं तो बॉलीवुड के तीन स्टार जिन्होंने आज तक दारू और सिगरेट को हाथ नहीं लगाया। नंबर वन सोनू सूद, जिन्हें आपने फिल्मों में तो विलन्स का रोल करते हुए या दारू सिगरेट पीते हुए बहुत बार देखा होगा, लेकिन वही रियल लाइफ में ये दारू और सिगरेट से बहुत दूर रहते हैं। आगे बढ़ते हैं।
एपण कला जैसी लोक कलाओं को रख रही है बरकरार और आज देश विदेश से मिल रहे हैं ऑर्डर्स। जी हां दोस्तों, हम बात कर रहे हैं मीनाक्षी खाती के बारे में।
आपकी आवाज़ अच्छी है, ग्रेन है आपकी आवाज़ में, पर आपकी प्रोनाउंसिएशन ठीक नहीं है, श स वाली प्रॉब्लम है। यहाँ पे लिखा है मीनाक्षी, पर आप बोल रहे हैं मीनाक्षी। स कहाँ से आया? क्ष है। तो ये जो हमारे ये होते हैं ना वर्ण, ऐसे ये क्ष क्ष जो बना हुआ है, क्ष, यूट्यूब वीडियो पे उसकी प्रोनाउंसिएशंस देखिए, आपको क्लियर होगा कि, और आपको रियलाइज होगा कि मैं तो स बोल रहा हूँ, स कहाँ से आया? स तो लिखा भी अलग जाता है। बहुत छोटी छोटी चीजें हैं दोस्त, उन पे काम करना है। सुनते हैं नेक्स्ट ऑडियो।
पैसा हमारे जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। पैसा पास है तो सभी रिश्तेदार, सभी दोस्त आपकी ज़रूरत पे साथ खड़े हैं। पैसा कमाने के लिए हर।
थोड़ा सा साउथ इंडियन किसी लैंग्वेज का एक्सेंट है या तो मराठी का भी हो सकता है। अब इसमें क्या है कि आप जो एंड भी होता है ना, हिस्सा है, है, है कुछ नहीं होता है, है वर्सेस है। आप है बोल रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, के साथ खड़े है, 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 है नहीं है, है या है। पैसा हमारे जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। पैसा पास है तो सभी रिश्तेदार दोस्त आपकी जरूरत पे साथ खड़े हैं। अब यहां हैं क्यों आया? क्योंकि प्लूरल है। ओके, तो ये जो हैं हैं इनकी बात है, यहां पे आपको काम करना है। और उसके बाद फिर आएगा नेक्स्ट स्टेप, voice over में जो आप मॉड्यूलेशन करते हैं वो ठीक करें। तो पहले तो उच्चारण को आप साफ करिए।
आगे बढ़ते हैं।
दोस्तों, महाभारत के युद्ध में एक बार ऐसा समय आया जब अकेले अश्वत्थामा ने सभी पांडवों को हरा दिया था। जी हाँ दोस्तों, बात तब की है जब अश्वत्थामा अपने पिता की मृत्यु के शोक में था और अपने पिता की मृत्यु का बदला लेने के लिए उसने पांडवों पर नारायणास्त्र का प्रयोग किया था।
आपकी आवाज़ अच्छी है, आप बोल भी अच्छी तरह से रहे हैं, प्रोनाउंसिएशंस ठीक हैं, क्लैरिटी है आपकी आवाज़ के अंदर और मॉड्यूलेशन भी आप कर रहे हैं। अब जो नेक्स्ट आपको मेहनत करनी है, इसी मॉड्यूलेशन को और नेक्स्ट लेवल लेके जाना है और थोड़ा सा आपको परफॉर्म बेटर करना है। पॉजेस का इस्तेमाल करिए, यूज पॉजेस वाइजली, वहाँ पे बहुत आप इम्पैक्टफुल एक voice over क्रिएट कर सकते हैं। चलिए सुनते हैं नेक्स्ट ऑडियो।
नमस्कार दोस्तों, यह कहानी तो दिल्ली की है, लेकिन इसकी शुरुआत महाराष्ट्र के पालघर से होती है। महाराष्ट्र के पालघर में एक परिवार रहता था जो अभी भी।
शुरू क्या लिखा है स्क्रिप्ट में? शुरू, आप बोल रहे हैं शुरू, श स दोस्त, श स, परिवार, आप कह रहे हैं परिवार, तो उसके बाद है। बहुत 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 काम करना है आपको उच्चारण पे। आधे से ज़्यादा प्रॉब्लम्स मैं यही देखता हूँ लोगों में कि प्रोनाउंसिएशन साफ नहीं है। वो जब तक वो बहुत बेसिक है, अगर वहाँ पे प्रॉब्लम्स आएंगी ना तो काम नहीं मिल पाता। चलिए सुनते हैं नेक्स्ट ऑडियो। एक व्यूअर लिखते हैं कि उन्हें ये वीडियोस देखने से और रिव्यू करने से अपनी आवाज़ को पता चला कि वो कैसे बोलते हैं, कहाँ कहाँ उन्हें और काम करना है। सो thanks a lot. मकसद यही था, देखो ये सब वीडियोस बनाने का मकसद क्या है, मुझे क्या मिल रहा है? मुझे तो ये है कि हाँ आपका जो ऑडियोज़ हैं वो बेटर हो जाएं और जो व्यूज़ वगैरह आते हैं अच्छी बात है, उससे हृदय में प्रसन्नता ज़रूर होती है। पर yes, the bigger motive is कि आप इम्प्रूव करें जो आप कर रहे हैं, that is great.
जिसे सब आज रावण के नाम से जानते हैं, वो तब केवल ब्रह्मदेव का एक परम भक्त था, जिसने अनगिनत वर्षों तक अपना सब कुछ त्याग कर अपना तन मन धन अपने सृष्टिकार की तपस्या में अर्पण कर दिया। रावण की भक्ति अटूट असीम थी।
जिस तरह से आपने परफॉर्म करा है बिल्कुल जायज़ है, ऐसे ज़रूर एक्सेप्टेबल है, जाएगा। और अगर आप स्क्रिप्ट भेजते तो मैं एक दो और वेज आपको बताता कि किस तरह से आप उसे कर सकते हैं और उसमें एम्फेसिस डालकर और स्ट्रेस डालकर, बट ये भी चलेगा। बहुत अच्छा टेक है, आवाज़ आपकी अच्छी है एंड जो आपने स्क्रिप्ट यूज़ करी है उसको मैच भी करती है। Great, well done. सुनते हैं नेक्स्ट ऑडियो।
मुल्ला नसीरुद्दीन को कौन नहीं जानता। उनके अपने मजाकिया स्वभाव से समझाने की आदत दुनिया में बेमिसाल है। आपको बता दें कि मुल्ला ना तो नमाज अदा करते थे और ना कभी मस्जिद जाते थे। बस इसी कारण मुल्ला को सब नास्तिक व काफिर कहते थे।
एक दिन उनके मोहल्ले वालों।
Your voice is good and you are doing modulations, that is awesome man. थोड़ा सा आपको क्लैरिटी लेके आनी है अपने शब्दों में, लाइक uh, like, स्वभाव जो था वर्ड, तो वो आपने स्वभाव मतलब वो क्लियर नहीं था उतना, एंड काफिर कहते थे, एक एक वर्ड में क्लैरिटी लाना ज़रूरी है। बट आप रास्ता आपने सही चुना है, सही तरह से आप कर रहे हैं, यूट्यूब वीडियोस के लिए बिल्कुल ठीक है। बस शब्दों में क्लैरिटी लेकर आइए और ज़रा सी और modulation, and you are good to go my friend. चलिए आज का लास्ट ऑडियो सुनते हैं।
दोस्तों, अगर आपको ऐसी मूवी पसंद है जो थ्रिलर और हॉरर हो, तो आज हम आपके लिए लाए हैं ऐसी मूवी जिसका नाम है किलर अंडर द बेड, जिसके निर्देशक जेफ हेयर हैं। मूवी में ये दिखाते हैं कि कैसे एक लड़की जिसका नाम किली है, वो एक जादुई गुड़िया को उसकी फैमिली को नुकसान पहुंचाने से रोकती है और वो अपनी माँ की मदद से उसको फिर से एक रस्सी के सहारे बांधकर कैद कर देती है।
मैम uh, आपकी आवाज़ अच्छी है, प्लेजेंट uh, है आपकी आवाज़, क्लैरिटी है, बट थोड़ी और क्लैरिटी चाहिए आपकी आवाज़ में, एंड अभी मॉड्यूलेशंस थोड़े और ज़्यादा आप कर सकती हैं। जस्ट लाइक दोस्तों, अगर आप ऐसी फिल्में देखना पसंद करते हैं जो थ्रिलर और हॉरर हो, तो आज हम आपके लिए लाए हैं एक ऐसी ही मूवी जिसका नाम है किलर अंडर द बेड, जिसके निर्देशक जेफ हैरी हैं। मूवी में यह दिखाते हैं कि कैसे एक लड़की जिसका नाम किली है, वो एक जादुई गुड़िया को उसकी फैमिली को नुकसान पहुंचाने से रोकती है और वो अपनी मां की मदद से उसको फिर से एक रस्सी के सहारे बांध कर कैद कर देती है। तो ये आपने बोला फिर से, तो फिर नहीं आएगा फिर से, बट इस तरह से और आप थोड़ी मॉड्यूलेट करिए, अच्छा कर रही हैं आप, कर सकती हैं। आज हम बहुत ज़्यादा आगे तो नहीं बढ़ पाए बिकॉज इन्हीं कुछ पाँच छः दिनों में बहुत ऑडियोज आए थे, बट इसका मतलब ये है कि मुझे अब अगले संडे से पहले भी एक वीडियो बनानी पड़ेगी जिसमें मैं ये रिव्यूज़ कर सकूं ताकि नवंबर जल्द से जल्द खत्म हो, because I too want to be on track and be similar to the dates जब आप भेज रहे हैं उससे। दिसंबर का तो मैं दिसंबर में मैच कर लूँ। तो आज हमने 20 नवंबर तक ही ख़त्म कराए। जी हाँ, 5 दिन में इतने सारे ऑडियोज आए थे, थैंक यू. सो आगे बढ़ते हैं, जल्द वीडियो एक और आएगी। एंड अगर आप भेजना चाहते हैं भेज सकते हैं scriptsforhimanshu@gmail.com पर। ऐसे ही अपना प्यार बरसाते रहिए, इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, अपने सजेशंस देना, कुछ पूछना है नीचे कमेंट कर सकते हैं। ऐसी ही वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। And yes, A to Z voice over online course जो शुरू हो चुका है उसे देखना मत भूलिए। बेसिक से देखिए, एक भी वीडियो मिस ना कीजिए, बिकॉज वो एक बेस है बनाने का, एक voice over artist बनने का जो बेस है वो वाली वीडियोस अभी आ रही हैं, उनको मिस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye, enjoy.